स्वागत है साथियों। एंशिएंट हिस्ट्री जो दृष्टि की क्विक बुक है उसका हम लोग आज लास्ट चैप्टर डिस्कस करेंगे। ये प्राचीन भारत के विविध पहलू नाम से है। इसकी समरी में हम लोग देखेंगे कि जो प्रमुख शिक्षा के केंद्र थे प्राचीन भारत में, तक्षशिला, नालंदा, विक्रमशिला, उनकी क्या खास बातें थीं, उनके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को डिस्कस करेंगे। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में गणित, ज्योतिष, खगोल, इन सभी के में क्या नई नई खोजें हुई, कौन-कौन थे, उनको डिस्कस करेंगे। भारत में प्रमुख सूर्य मंदिर जो हैं वो कहाँ-कहाँ पर स्थित हैं, उनको भी यहाँ पर अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है। तो कुछ मंदिर निर्माण शैलियाँ, उनसे संबंधित जो द्रविड़ या उनसे संबंधित जो मंदिर हैं, कुछ संबत जो हैं उनको भी यहाँ डिस्कस करेंगे। प्राचीन काल के राजवंश संस्थापक हैं उनको भी यहाँ देखेंगे। और जो प्राचीन भारत का इतिहास का संक्षिप्त घटनाक्रम, जो टाइम टेबल है, उसको भी हम लोग देखेंगे। और छोटा सा छः क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट इस बुक में दिया हुआ है, उसको भी डिस्कस करेंगे। तो जैसे कि आपने अभी देखा कि जो पिछला लेक्चर है वह हम लोगों ने इसको रिवाइज़ किया पूरे चैप्टर को अच्छे से। मैं कोशिश करता हूँ कि उसको बहुत शॉर्ट में आपके सामने कम समय में एक्सप्लेन कर पाऊँ, ताकि आप उसको बहुत कम समय में अच्छे से समझ पाएँ। चलिए, आपको वीडियो पसंद आता हो तो आप सभी देखते ज़रूर हैं, लेकिन वीडियो लाइक नहीं करते तो हमें लगता है शायद आपको अच्छा नहीं लगा, सो प्लीज़ लाइक करिएगा। अगर आपके मन में कोई बात आती है तो कमेंट करके बताइए, इससे हमें अपनापन महसूस होता है कि आप हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं। तो आइए शुरू करते हैं प्राचीन कालीन प्रमुख शिक्षा के केंद्र। जो प्रमुख शिक्षा के केंद्र में देखें तो तक्षशिला, ये वर्तमान पाकिस्तान के रावलपिंडी ज़िले में है। पहले ये राजनीति शस्त्र विद्या की शिक्षा का प्रमुख केंद्र था। जो यहाँ से शिक्षा प्राप्त की है उनके प्रमुख नाम हैं कौशल के राजा प्रसेनजित, मगध का राजवैद्य जीवक, सुप्रसिद्ध राजनीतिविद चाणक्य, बौद्ध विद्वान वसुबंधु, और इनमें से चाणक्य तो यहाँ के प्रमुख आचार्य भी रहे थे। इसी प्रकार अगर नालंदा को देखें तो नालंदा का जो नाम है वो सबसे उल्लेखनीय है। इसकी स्थापना जो है 415 से 455 ईस्वी तक शासन करने वाले कुमारगुप्त, गुप्त शासक कुमारगुप्त करते हैं। ऐसा बताया जाता है कि इसमें आठ बड़े कमरे व्याख्यान के लिए 300 छोटे कमरे बने हुए थे। यहाँ पर स्टूडेंट्स जो आते थे वो चाइना, मंगोलिया, तिब्बत, कोरिया, मध्य एशिया जो सेंट्रल एशिया है वहाँ से आते थे। ये था महायान बौद्ध धर्म का प्रमुख शिक्षा का केंद्र था। तो याद रखेंगे कि जो नालंदा था ये महायान का था, हीनयान का वल्लभी था, ठीक है। और नालंदा से प्रमुख बातें क्या हैं कि ह्वेन सांग ने यहाँ 18 महीने तक रहकर अध्ययन किया था। इस विद्यालय के जो कुलपति थे उनका नाम था शीलभद्र।
कब? जब ह्वेनसांग पढ़ते थे, जब आए थे मतलब। इत्सिंग ने यहाँ रहकर 400 संस्कृत ग्रंथों की प्रतिलिपियाँ तैयार की। यहाँ का जो धर्मगंज नामक पुस्तकालय था तीन भव्य भवनों से बना हुआ था, रत्नसागर, रत्नोदधि, रत्नरंजक। तो पुस्तकालय का नाम क्या था? धर्मगंज। जो वर्तमान में नालंदा विद्यालय विश्वविद्यालय की स्थिति है तो वो बिहार की राजधानी पटना से 90 किलोमीटर दूर <clears throat> Rajgir नामक स्थान पर स्थित है। बल्लभी का नाम मैंने अभी लिया, वो देख लेते हैं। मैंने आपसे बताया कि जैसे नालंदा जो है वो महायान का प्रमुख था, ये हीनयान बौद्ध धर्म का शिक्षा का प्रमुख केंद्र था और ये पश्चिम भारत में था, गुजरात में। इत्सिंग के अनुसार सभी देशों के विद्वान यहाँ एकत्रित होते थे, विविध सिद्धांतों पर शास्त्रार्थ करते थे। ह्वेनसांग के अनुसार यहाँ पर 100 बौद्ध विहार थे जिसमें लगभग 6000 हीनयानी भिक्षु निवास करते थे। अगला अगर देखें तो विक्रम विक्रमशिला, इसकी स्थापना जो है पाल शासक धर्मपाल कराते हैं। विक्रमशिला विश्वविद्यालय में छह महाविद्यालय थे, एक केंद्रीय कक्ष, 108 अध्यापक थे। जो केंद्रीय कक्ष था उसको विज्ञान भवन कहा जाता था। आचार्यों में दीपंकर और श्रीज्ञान का नाम उल्लेखनीय है। जो उपाधियाँ थीं, जो स्नातक होते थे उनको पंडित कहा जाता था और जो उच्चतर उपाधियाँ थीं तो क्रमशः पंडित के बाद महापंडित, उपाध्याय और फिर आचार्य। जो मुस्लिम आक्रमणकारी बख्तियार खिलजी है उसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय को ध्वस्त कर दिया और भिक्षुओं की सामूहिक हत्या की। तो शिक्षा के बाद देखते हैं कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी में क्या उन्नति होती है। गणित के क्षेत्र में अगर देखें तो अंक गणना का सबसे प्राचीन उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। इसके बाद अगर देखें तो बीजगणित में भी भारतीयों का महत्वपूर्ण योगदान रहा। मापन और ज्यामिति के से का जो प्रमाण मिलता है वो हड़प्पा में ईंटों, जो ईंट बनी है उनका एक माप है, तो ये इससे पता चलता है कि मापन और ज्यामिति का उनको ज्ञान था। वैदिक साक्ष्यों में बताया गया है कि एक के आगे बारह बार शून्य लगाने को परार्ध कहा जाता है, <clears throat> लगभग खरब के बराबर। रेखागणित संबंधी सिद्धांतों के प्रतिपादन का विकास का जो प्रधान श्रेय है वो बोधायन को दिया जाता है। क्यों? क्योंकि इन्होंने वृत्त को वर्ग में इसको बांट करके वृत्त को वर्ग में और वर्ग को वृत्त में बांटने का नियम प्रस्तुत किया, बदलने का। तो गणित में आप ये जानते होंगे। आर्यभट्ट ने त्रिभुज का क्षेत्रफल जानने का नियम निकाला, जिसके अनुसार फलस्वरूप त्रिकोणमिति का जन्म हुआ। जो कोण के ज्या का सिद्धांत है वो आर्यभट्ट की पुस्तक सूर्य सिद्धांत में वर्णित है। तो गणित का काफ़ी विकास होता है प्राचीन भारत में। खगोल विज्ञान में देखें, जो प्रमुख खगोल शास्त्री थे पाँचवीं सदी में है आर्यभट्ट। इन्होंने क्या किया तो चंद्रग्रहण और सूर्यग्रहण के कारणों का पता लगाया और बताया कि सूर्य स्थिर है, पृथ्वी घूमती है। जबकि इसके पहले माना जाता था कि पृथ्वी जो है वो स्थिर है, सूर्य उसका चक्कर लगाता है।
ज्योतिष विज्ञान में जो आते हैं तो वराह मिहिर ज्योतिष के प्रणेता के रूप में स्मरणीय हैं। इनके जो ग्रंथ हैं पंच सिद्धांतिका, बृहद जातक, बृहद संहिता, लघु जातक, इनकी रचना इन्होंने की। जो बृहद संहिता है इसमें यवनों को ज्योतिष का जन्मदाता होने के कारण ऋषियों के समान पूज्य माना गया है। ज्योतिष से संबंधित पांच सिद्धांत आगे चलकर प्रचलित हुए। तो पितामह था सूर्य और चंद्रमा के संदर्भ में, वशिष्ठ राशि और लग्नों के संदर्भ में, पोलिस सूर्य और चंद्रग्रहण के संदर्भ में, रोमक यूनानी सिद्धांतों की गणना के संदर्भ में और सूर्य ज्योतिष के विभिन्न नियम एवं ग्रहण के संदर्भ में। <clears throat> भौतिक शास्त्र में क्या प्रमुख चेंजेस आते हैं? जो आधुनिक भौतिकी का सर्वप्रमुख सिद्धांत परमाणुवाद है। इस परमाणुवाद के संस्थापक वैशेषिक दर्शन के प्रवर्तक महर्षि कणाद थे। ये छठी ईसा पूर्व की बात है, जिन्होंने भारत में भौतिक शास्त्र का आरंभ किया था। तो प्राचीन भारत में भौतिकी का भी जन्म माना जाता है। रसायन शास्त्र को प्राचीन काल में रस विद्या अथवा रस शास्त्र के नाम से जाना जाता था। अब इसमें देखते हैं रसायन शास्त्र में और क्या प्रमुख इंपॉर्टेंट बातें हैं। बौद्ध दार्शनिक नागार्जुन को रसायन का नियामक माना गया है। जो पारा की खोज है उनका महत्वपूर्ण आविष्कार था, किसका? नागार्जुन का। चिकित्सा शास्त्र तो भारत में बहुत ही विकसित था। जो चिकित्सा शास्त्र औषधियों का उल्लेख सर्वप्रथम अथर्ववेद में मिलता है। मुनि आत्रेय की आत्रेय संहिता आयुर्वेद की प्रसिद्ध रचना है, जिसमें जल चिकित्सा का वर्णन है। ईसा की दूसरी सदी में आयुर्वेद के दो महान विद्वान हुए, एक थे सुश्रुत और एक थे चरक। चरक की चरक संहिता चिकित्सा शास्त्र का विश्वकोश है। तो आयुर्वेद के मामले में भारत काफ़ी विकसित था। तो आपने देखा कि विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में भारत काफ़ी उन्नत था। हाँ, ये है कि हमारे इतिहास को नष्ट किया गया, इसलिए अब पश्चिमी सभ्यता के लोग कहते हैं कि उन्होंने इन चीज़ों को जन्म दिया, लेकिन यदि हमारे इतिहास को सजोया गया होता तो हम कहीं अधिक उन्नत होते और हमारा इतिहास कहीं अधिक समृद्ध भी है, जो कि हमारे लिए गर्व का विषय है। भारत के जो प्रमुख सूर्य मंदिर हैं उनको देखते हैं, यहाँ डिस्कस किया गया इस बुक में बहुत अच्छे से। कोणार्क का सूर्य मंदिर है, इसे कहा जाता है ब्लैक पैगोडा। तो कहाँ स्थित है ये? ये स्थित है पूरी ओडिशा में कोणार्क का सूर्य मंदिर। इसका निर्माण गंग वंश के शासक नरसिंह देव ने कराया था। इसमें बारह जोड़ी चक्रों वाले सात घोड़ों से खींचे जाते हुए सूर्यदेव के रथ के आकार में बनाया गया है। लाल बलुआ पत्थर, ग्रेनाइट पत्थर का इसमें प्रयोग किया गया है। इसमें जो है सूर्य मंदिर को उन्नीस सौ चौरासी में यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में इसको शामिल किया गया था। तो ऐसे भी पूछा जाता है कि जो कोणार्क का सूर्य मंदिर है ना, ये कहाँ पर स्थित है, थोड़ा इसको मिलाने को भी पूछा जाता है। अगला देखते हैं मोढेरा का सूर्य मंदिर। जो मोढेरा का सूर्य मंदिर है वो गुजरात के मोढेरा में स्थित है।
आजकल जीर्ण शीर्ण अवस्था में है। हिंदू ईरानी शैली का प्रयोग किया गया है। सोलंकी राजा भीमदेव ने इस मंदिर को दो हिस्सों में बनवाया था। मोढेरा के सूर्य मंदिर को गुजरात का खजुराहो नाम से भी जाना जाता है। पूरे मंदिर के निर्माण में जुड़ाई के लिए कहीं भी चूने का प्रयोग नहीं हुआ है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। मार्तंड सूर्य मंदिर जो है वो जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में स्थित है और इसका जो निर्माण है करवाया था ललितादित्य मुक्तापीठ द्वारा इसको बनवाया गया था। <clears throat> ठीक है, इसमें क्या है कि चौरासी स्तंभों को थोड़ी थोड़ी दूर पर खड़ा करके घेरा बनाया गया है। चूने के पत्थर की चौकों ईंटों का प्रयोग किया गया है। इस मंदिर से कश्मीर घाटी का मनोरम दृश्य देखा जा सकता है। कहाँ से? तो मार्तंड का सूर्य मंदिर कश्मीर में स्थित है। इसके बाद आता है सूर्य नारायण स्वामी मंदिर अरसवल्ली। तो यह मंदिर आंध्र प्रदेश के श्रीकाकुलम जिले में स्थित है। इसका निर्माण सातवीं शताब्दी में कलिंग के राजा देवेंद्र वर्मा द्वारा कराया गया था। इसमें मंदिर में भगवान सूर्य की मूर्ति के साथ तीन देवियों की मूर्तियां भी देखने को मिलती हैं। वो हैं उषा, छाया और पद्मिनी। तो ये भगवान सूर्य के साथ तीन देवियों की मूर्तियां भी हैं। तो इनको भगवान सूर्य को रथ पर सवार दिखाया गया है और काले एकल ग्रेनाइट पत्थर पर इसको उकेरा गया है। सूर्य पहाड़ मंदिर है कहाँ पर स्थित है? तो ये असम में स्थित है। यह गुवाहाटी में गोलपारा के समीप सूर्य पहाड़ नामक पर्वत पर स्थित है। बारहवीं सदी का है, पत्थरों को काटकर बनाया गया है। दक्षिणार्क सूर्य मंदिर जो है वो गया बिहार में है। यह बिहार राज्य के गया जिले में स्थित है। तो यहाँ पर शिव, ब्रह्मा, विष्णु, देवी इनकी भी प्रतिमाएं देखने को मिलती हैं। कुछ इसको तेरहवीं सदी का भी मानते हैं। तो ये रहा आपका दक्षिणार्क सूर्य मंदिर कहाँ पर है? गया बिहार में। तो इनको इनके स्थान से भी पूछा जाता है। सूर्य नारायण स्वामी मंदिर अरसवली, दक्षिणार्क सूर्य मंदिर गया, सूर्य पहाड़ मंदिर असम। तो इनको मैच द फॉलोइंग में भी पूछा जा सकता है। तो इनको एक बार ज़रूर आप लिख करके ध्यान रखिएगा। इसको जब आप पढ़ेंगे तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो देखते हैं मंदिर निर्माण शैलियाँ। देखते हैं इसमें तीन प्रमुख शैली देखने को मिलती है। इसको मैं डिस्कस भी कर चुका हूँ। तो यहाँ पर एक टेबल फॉर्म में दिया गया है जो आपके लिए रिवीजन के तौर पे काम आएगा। इसका स्क्रीनशॉट भी रख सकते हैं। तो जो उत्तर भारत में है वो है नागर शैली, मध्य भारत में है बेसर शैली और दक्षिण भारत में है द्रविड़ शैली। जिस क्रम में लिखा है इसी क्रम में ये आपको देखने को भी मिलता है। इनका कालखंड देखिए यहाँ पर क्लियर किया गया है। नागर शैली का जो कालखंड है वो सातवीं से तेरहवीं शताब्दी तक है। इसी से मिलता जुलता दक्षिण में जो पल्लवित हो रही थी द्रविड़ शैली, ये थोड़ा लंबे समय तक चलती है, सातवीं से अठारहवीं शताब्दी तक। उसका कारण क्या है? देखिए सात से तेरहवीं है, ये सात से अठारहवीं है। उसका कारण क्या है कि जो मुस्लिम आक्रमणकारी आते हैं बारहवीं तेरहवीं शताब्दी में, तो उनकी वजह से जो नागर शैली है वो खंडित होती है।
लेकिन चूँकि दक्षिण में वो थोड़ा सुरक्षित रहा इसलिए अधिक समय तक दीर्घकालिक बनी रही। तो समय आपका याद हो जाएगा कि नागर शैली और द्रविड़ शैली लगभग एक समय कालखंड की हैं, लेकिन थोड़ा वो लंबे समय तक द्रविड़ शैली चलती है। इसके बाद बेसर शैली को देखें तो चूँकि इन दोनों का प्रभाव से ही उत्पन्न हुई थी तो थोड़ा अंतर आ जाएगा आठवीं से चौदहवीं शताब्दी तक। तो इनका कालखंड जो है वो आठवीं से चौदहवीं शताब्दी तक बेसर शैली का देखने को मिलता है। अब क्षेत्र विशेष की बात करें तो नागर शैली में उत्तर भारत के क्षेत्र होंगे, जैसे उत्तर भारत की शैली हिमालय से लेकर विंध्य पर्वत तक के पहले तक। तो विकल्प में आपसे हिमालय से विंध्य पर्वत तक पूछा जा सकता है। जो आपकी बेसर शैली है वो विंध्य पर्वत से कृष्णा नदी तक, और कृष्णा नदी से जो दक्षिण भारत की पूरी है तमिलनाडु, केरल, दक्षिणांध्र, दक्षिण कर्नाटक, वो है द्रविड़ शैली। तो क्षेत्र भी आपको याद हो गया। जो संबद्ध शासक हैं, वंश हैं, तो देखिए उत्तर भारत के जो वंश हैं वो नागर शैली से संबंधित हो गए, जिन्होंने मंदिरों का निर्माण करवाया। इसमें कौन कौन से होंगे? तो बंगाल पाल सेन वंश, बंगाल के पाल और सेन वंश, पाल वंश के वंश, पाल वंश के बाद सेन वंश आता है। फिर ओडिशा के सोम, चेदी, गंग वंश, मध्य प्रदेश के चंदेल, कलचुरी, परमार, उत्तर प्रदेश के प्रतिहार, गढ़वाल, गुजरात के चालुक्य, सोलंकी, राजस्थान, दिल्ली के चौहान। ठीक है। बेसर शैली जो मध्य भारत के हैं, जैसे मान्यखेत के राष्ट्रकूट, कल्याणी के चालुक्य, देवगिरी के यादव, वारंगल के काकतीय, द्वार समुद्र के होयसल। द्रविड़ शैली देखें तो पल्लव काल, महान चोल, पांड्य, विजयनगर, नायक वंश, ये सभी इन्होंने बनाए। तो द्रविड़ शैली के जो हैं वो थोड़े इंपॉर्टेंट हैं, अक्सर कर पूछे जाते हैं, तो उसका टेबल यहाँ पर डिस्कस किया गया है। इनको देखते हैं कौन कौन से प्रमुख मंदिर हैं। जैसे कैलाशनाथ मंदिर है कांचीपुरम में, तो तमिलनाडु कांचीपुरम के प्रमुख चार मंदिर यहाँ आपको दिखाई देंगे। कौन कौन से हैं? कैलाशनाथ मंदिर, बैकुंठ पेरुमल मंदिर, मुक्तेश्वर मंदिर, मंगलेश्वर मंदिर। अब इनको बनवाया कौन गया? तो इसमें जो पहले दो हैं कैलाशनाथ और बैकुंठ पेरुमल, ये आठवीं शताब्दी के हैं और ये राज सिंह उपशैली के बने हुए हैं। <clears throat> ठीक है, तो कई उपशैलियाँ आपको देखने को मिलेंगी। ये जो है नरसिंह वर्मन द्वितीय के समय में विकसित हुई और ये नरसिंह वर्मन जो है जैसे राज सिंह, आगम प्रिय, शंकर भक्त, इनकी जैसी उपाधियाँ देखने को मिलती हैं। तो जो कैलाशनाथ और बैकुंठ पेरुमल मंदिर है ये कांचीपुरम तमिलनाडु में ही था आठवीं शताब्दी का। एक थोड़ा आगे बढ़ जाइए, मुक्तेश्वर और मंगलेश्वर, ये भी कांचीपुरम तमिलनाडु में है, ये नौवीं शताब्दी का है और नंदी वर्मन अपराजित वर्मन शैली में है। ठीक, आते हैं आगे। नर्थामलाई तमिलनाडु, नर्थामलाई तमिलनाडु में कौन से हैं? चोलेश्वरम, चोलेश्वरम मंदिर, ये भी नौवीं शताब्दी का है, विजयालय के समय का।
नागेश्वर मंदिर कुंभकोणम तमिलनाडु का, ये नौवीं से दसवीं शताब्दी का माना जाता है, आदित्य प्रथम के समय का। अब राजराज प्रथम के कुछ समय के जो मंदिर हैं उनको देख लेते हैं। तो यहाँ पांच मंदिरों के नाम आपको मिलेंगे राजराज प्रथम के समय के। जो समय है वो कौन सा होगा? दसवीं से ग्यारहवीं शताब्दी। दसवीं से ग्यारहवीं शताब्दी के बीच में राजराज प्रथम के शासनकाल के समय इनका निर्माण आप देखेंगे तो कहाँ कहाँ है, तो तमिलनाडु का जो क्षेत्र है इसमें ब्रह्मदेशम में बना है तिरुवालेश्वर मंदिर, तंजौर में बना है राजराजेश्वर या बृहदेश्वर मंदिर, तिरुचिरापल्ली में बना है वैद्यनाथ मंदिर, तंजौर में ही बना है उत्तर कैलाश मंदिर और पुलुन्नरूबा बना है श्रीलंका में है, श्रीलंका में बना हुआ है शिव देवालय। तो इन्होंने श्रीलंका में भी शिव देवालय का निर्माण करवाया था राजराज प्रथम के शासनकाल में। इम्पॉर्टेंट मंदिर और हैं, उनमें है जो आपका बारहवीं शताब्दी का है राजराज द्वितीय के शासनकाल का, इनको देखते हैं। ये है ऐरावतेश्वर मंदिर दारासुरम तमिलनाडु का, तो बारहवीं शताब्दी राजराज द्वितीय के समय का है। त्रिभुवनेश्वर मंदिर या कंपहरेश्वर मंदिर, ये त्रिभुवनम तमिलनाडु में स्थित है, कुलोत्तुंग कुलोत्तुंग तृतीय के समय का। बुक्का प्रथम के समय का है वैष्णव मंदिर, नेल्लोर आंध्र प्रदेश में बना हुआ। अब देवराय द्वितीय के समय में आपको यहाँ चार मंदिर मिलेंगे। देवराय द्वितीय का जो समय आएगा वो पंद्रहवीं शताब्दी का आएगा। इसमें कौन कौन से हैं तो आप देखेंगे कर्नाटक में भी हैं और ज़्यादातर तमिलनाडु में है। कर्नाटक के विजयनगर में है पंपावती का मंदिर। तमिलनाडु में तीन कौन से हैं तो तमिलनाडु में अलग अलग स्थानों पर, चिदम्बरम में पार्वती मंदिर, कांचीपुरम में वरदराज पेरुमल मंदिर, वेल्लूर में जलगढ़ेश्वर मंदिर। तो ये सभी देवराय द्वितीय के समय के हैं, पंद्रहवीं शताब्दी के बने हुए हैं। कभी कभी ना इनका समय के अनुसार ये लगा दिया जाता है कि इनको इनके निर्माण के क्रम के अनुसार लगाइए, तो यहाँ बुक में आपको क्रम से ही डिस्कस किया गया, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, बड़ा आपके लिए हेल्पफुल होगा। मीनाक्षी मंदिर जो बड़ा फेमस है वो है नायक वंश में निर्मित, नायक वंश के शासनकाल में मदुरई तमिलनाडु में मीनाक्षी मंदिर। <clears throat> तो इस तरीके से दक्षिण जो द्रविड़ शैली के मंदिर हैं उनको यहाँ टेबल फॉर्म में डिस्कस किया गया। कई संवत अभी तक आपने पढ़े, विक्रम संवत, शक संवत, हर्ष संवत, गुप्त संवत, कलचुरचेत संवत, उनको थोड़ा सा यहाँ देख लेते हैं, उनसे संबंधित जो प्रमुख बातें हैं, क्योंकि इनसे एक क्वेश्चन आता है। विक्रम संवत का जो आरंभ होता है वो सत्तावन ईसा पूर्व में होता है। इसका जो आरंभ है वो जैन के शासक विक्रमादित्य द्वारा शकों पर विजय प्राप्त करने के बाद किया गया था। ठीक है, तो और भी इसमें मान्यताएं हैं उस पर हम नहीं जाते हैं, जो सर्वमान्य थी मैंने आपको बता दिया। शक संवत देखें तो ये अठहत्तर ईस्वी से माना जाता है। पारंपरिक मान्यता के अनुसार सम्राट कनिष्क ने शकों पर विजय प्राप्त करने के बाद या फिर जब वो सिंहासनारूढ़ हुए तो उन्होंने इसका प्रारंभ किया अठहत्तर ईस्वी में।
जो भारत का वर्तमान राष्ट्रीय पंचांग कैलेंडर है इसी संवत पर आधारित है। ठीक, तो जब तीन सौ पैंसठ दिन का सामान्य वर्ष का होता है शक संवत, तो उसमें जो चैत्र, जो पहला चैत्र का पहला दिन होता है वो ग्रेगोरियन कैलेंडर पर 22 मार्च को पड़ता है। और जब लीप वर्ष हो जाएगा तो एक दिन कम हो जाएगा, तो अधिवर्ष में लीप वर्ष में 21 मार्च को पड़ता है। तो यूँ कहें कि 21 या 22 मार्च को पड़ता है, जो शक संवत के अनुसार अगर देखें भारत में जो जो कैलेंडर ग्रेगोरियन कैलेंडर चलता है तो उसकी डेट इससे मैच करेगी। इसके बाद एक नया संवत आपको देखने को मिलेगा, कलचुरी चेरी संवत। ये क्या है? तो ये पश्चिमी भारत के आमीर नरेश ईश्वर सेन द्वारा इसका शुरुआत किया गया था। इसका जो समय काल है ये इंपॉर्टेंट है, ये मैच द फॉलोइंग में आता है इसलिए यहाँ रखा गया है। 248 से उनचास ईस्वी के लगभग इसकी शुरुआत हुई थी। ये मध्य प्रदेश तथा उत्तर प्रदेश के कलचुरी शासकों और उनके लेखों में इसी संवत का प्रयोग किया गया है। तो कलचुरी चेरी संवत। गुप्त संवत, गुप्त काल में आपने पढ़ा, इस गुप्त वंश के शासक चंद्रगुप्त प्रथम ने 319 ईस्वी में इसकी शुरुआत की थी। तो गुप्त संवत जो गुप्त काल के सामंत हैं उनके उनके लेखों में गुप्त संवत का प्रयोग मिलता है। बल्लभी संवत कौन है? तो इसकी जानकारी अलबरूनी के विवरण से मिलती है। बल्लभ नामक राजा ने शक काल के 241 वर्ष बाद बल्लभी संवत प्रवर्तन किया था। तो इसका मतलब शक से 241 ही आगे होगा। तो शक का क्या था 78, और इसमें 241 जोड़ दीजिए तो बराबर 319। तो आप देखिए यही तिथि गुप्त संवत की भी मिलती है। तो ऐसा पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन से दो संवतों की तिथि एक ही है। तो आपका हो गया यहाँ पर एक बल्लभी संवत और दूसरा हो गया गुप्त संवत। हर्ष संवत क्या है? तो ये वर्धन वंश के शासक हर्षवर्धन से है। हर्ष के लेखकों द्वारा राज्यारोहण की तिथि 606 ईस्वी बताई गई है और संभवतः हर्ष का जो संवत का प्रारंभ है इसी समय हुआ होगा, ऐसा माना जाता है। तो ये कुछ प्रमुख संवत रहे जो यहाँ डिस्कस किए गए हैं। प्राचीन काल के प्रमुख राजवंश हैं, संस्थापक, उनकी राजधानी यहाँ पर डिस्कस की, क्योंकि लास्ट चैप्टर है इसलिए इसमें समराइज़ किया गया है हर चीज़ों को। तो आइए देखते हैं। ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि अक्सर कर पूछा जाता है। हर्यंक वंश के संस्थापक थे, पहले संस्थापक देख लेते हैं, उनकी राजधानी बाद में देखेंगे। हर्यंक वंश के संस्थापक थे बिंबिसार, शिशुनाग वंश के संस्थापक थे शिशुनाग, नंद वंश महापद्मनंद, मौर्य वंश चंद्रगुप्त मौर्य, शुंग वंश पुष्यमित्र शुंग, कण्व वंश वासुदेव, सातवाहन वंश सिमुक, कुषाण वंश कुजुल कटफिसस प्रथम, गुप्त वंश श्रीगुप्त, पुष्यभूति वंश पुष्यभूति, पल्लव वंश सिंह विष्णु। इसके बाद और देखते हैं, पाल वंश गोपाल, गुर्जर प्रतिहार वंश हरिश्चंद्र, सेन वंश सामंत सेन, गढ़वाल वंश चंद्रदेव गढ़वाल, चौहान वंश वासुदेव, चंदेल वंश नन्नुक, गंग वंश वज्रहस्त पंचम।
तो जब हमने आपको मौर्योत्तर पढ़ाया, गुप्तोत्तर पढ़ाया सारे, तो सबकी राजधानियों को हमने डिस्कस किया है। अगर आपको इनकी राजधानियों को भी पढ़ना है तो एक बार थोड़ा सा यहाँ देख लेते हैं कि किनकी राजधानी कहाँ कहाँ थी। तो अलग अलग शासक हैं, उन्होंने बदली है, बल्कि मैं कहूँगा कि बेहतर होगा आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लें और पढ़ते समय जब आप उसको पढ़ेंगे इनके वंश में, तब आप इसको अच्छे से याद कर पाएंगे। यहाँ बहुत कंफ्यूज होंगे, इसलिए यहाँ से आप केवल संस्थापकों के नाम याद करिए। अगला देखते हैं उत्पल वंश। उत्पल वंश के संस्थापक थे अवंती वर्मन और परमार वंश के थे उपेंद्र। उत्पल वंश जो है कश्मीर का था और परमार वंश धार उज्जैन का था। अन्हिलवाड़ का सोलंकी वंश था, इसके थे मूलराज प्रथम, और तंजावुर का जो चोल वंश है इसके संस्थापक थे विजयालय चोल। ठीक, तो ये रहा। अभी तक जितना कुछ प्राचीन भारत पढ़ा गया है उसकी एक तिथि अगर आपसे पूछी जाए तो उस तिथि को भी यहाँ डिस्कस किया गया है एक छोटे से टेबल में कि अगर प्रारंभ से तीन हज़ार ईसा पूर्व माना जाए तो प्रागैतिहासिक काल माना जाएगा, पच्चीस सौ ईसा पूर्व से पंद्रह सौ ईसा पूर्व माना जाए तो सिंधु घाटी सभ्यता का काल होगा, पंद्रह सौ से लेकर छः सौ ईसा पूर्व तक हो तो वैदिक काल होगा। जो प्राचीन भारत में धार्मिक आंदोलन होते हैं उनका समय है छः सौ ईसा पूर्व से तीन सौ बाईस ईसा पूर्व तक। तीन सौ बाईस ईसा पूर्व से एक सौ पचासी ईसा पूर्व तक मौर्य काल का शासन माना जाता है। विदेशी आक्रमणों का काल रहा है एक सौ तिरासी ईसा पूर्व से तीन सौ बीस ईसा पूर्व। इसी क्रम में अगर देखें दक्षिण भारत में संगम काल का जो समय है तो पैंसठ ईसा पूर्व से दो सौ पचास ईस्वी तक माना जा सकता है। <clears throat> गुप्त साम्राज्य का काल है ईस्वी में तीन सौ उन्नीस से पाँच सौ बीस ईस्वी। छोटे राज्यों का यानी कि गुप्तोत्तर का जो काल आता है वो पाँच सौ ईस्वी से छः सौ छः ईस्वी आता है और हर्षवर्धन का जो काल आता है उसी में वो छः सौ छः से छः सौ सैंतालीस ईस्वी आता है। कुछ इंपॉर्टेंट बातें भी यहाँ डिस्कस की गई हैं जिनको आप स्क्रीनशॉट लेकर के एक बार रिवाइज़ करिए, क्योंकि हमने इन सभी को पढ़ाया है इसलिए मैं इनको यहाँ फिर से नहीं पढ़ाऊँगा। अभ्यास प्रश्न यहाँ पर दिए गए हैं छः, इनको देख लेते हैं इनके इंपॉर्टेंट क्या हैं। निम्नलिखित में से कौन सा से सूर्य मंदिरों के लिए विख्यात है? तो हमने आपको कई इसमें सूर्य मंदिर पढ़ाए, जिसमें आया था अरसवल्ली का सूर्य मंदिर। तो इसमें कौन कौन से विख्यात हैं वो बताना है। तो देखिए इसमें हमने एक पढ़ा था अरसवल्ली का ही मंदिर, ये कहाँ पर स्थित था? तो ये आंध्र प्रदेश के श्रीकाकुलम ज़िले में था। लेकिन अमरकंटक और ओंकारेश्वर में सूर्य मंदिर का कोई वर्णन नहीं मिला था। इसका आंसर होगा केवल एक ए। निम्नलिखित युग्मों में से असत्य का चयन करें, कौन सा इसमें गलत है? तो विक्रम संवत को प्रारंभ किया था विक्रमादित्य ने, तो ये सही होगा। शक संवत का कनिष्क ने प्रारंभ किया था, ये भी सही होगा। गुप्त संवत का प्रारंभ चंद्रगुप्त प्रथम ने किया था, ये भी सही होगा। जो बल्लभी संवत का है यहाँ पर हर्ष दिया गया है, लेकिन देखिए बल्लभी संवत का हर्ष नहीं थे, क्योंकि हर्ष ने तो अपना खुद का एक संवत चलाया था, तो इसलिए यहाँ पर ये वाला गलत हो जाएगा। अब देखें तो जो बल्लभी संवत है इसकी जानकारी अलबरूनी के विवरण से मिलती है कि बल्लभ नामक राजा ने शक काल के दो सौ इकतालीस वर्ष बाद वल्लभी संवत का प्रवर्तन किया था। तो यहाँ पर होना चाहिए था बल्लभ हर्ष की जगह। तो आपका जो सही उत्तर होगा वो डी होगा, क्योंकि यही असत्य है। इसके बाद देखते हैं तक्षशिला वर्तमान में कहाँ स्थित है। तो तक्षशिला मैंने आपको बताया कि ये पाकिस्तान के रावलपिंडी में स्थित है, तो आपका हो जाएगा थ्री का डी आंसर। इसके बाद विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना बंगाल के किस शासक ने कराई थी? तो ये क्वेश्चन कई बार आपसे पूछा गया, मुझे लगता है कि इसका उत्तर आप बिल्कुल सही देंगे। विकल्प में है धर्मपाल, गोपाल, देवपाल, महिपाल, तो इसका आंसर हो जाएगा धर्मपाल। निम्नलिखित युग्मों में युग्मों में से असत्य का चयन करें। तो संस्थापक हैं ये नंदवंश, महापद्म, ये पूछा जा रहा है असत्य, इसका जरूर ध्यान रखें कि सत्य पूछा गया है असत्य, यानी कि गलत का पूछा गया है। तो नंदवंश, महापद्मनंद सही है, मौर्य वंश चंद्रगुप्त मौर्य ये भी सही है, शुंग वंश पुष्यमित्र शुंग ये भी सही है। जो कण्व वंश है, कण्व वंश के शासक जो है यहाँ पर दिए हुए हैं सिमुक, तो कण्व वंश के शासक सिमुक नहीं थे बल्कि कौन थे? वासुदेव। सिमुक किसके थे? सातवाहन के। ठीक, तो ये आपका आंसर इसमें हो जाएगा डी, ये सही हो गया, यानी कि असत्य पूछा है, ये गलत हो गया। निम्नलिखित में से कौन सा एक चोल राजाओं द्वारा बनवाया गया मंदिर था? तो चोल शासकों में किसने बनवाया था? तो इनके विकल्प आप दिए हुए हैं बृहदेश्वर मंदिर तंजावुर, मीनाक्षी मंदिर मदुरई, श्रीरंगम मंदिर तिरुचिरापल्ली, दुर्ग मंदिर ऐहोल। तो इसमें आपने जो बृहदेश्वर मंदिर पढ़ा था, ये राजराजेश्वर मंदिर है, ये तंजौर तमिलनाडु में बनवाया गया था राजराज प्रथम के समय में। तो ये आपका चोल शासक द्वारा निर्मित है। आपका सही उत्तर हो जाएगा ए सिक्स का बृहदेश्वर मंदिर तंजावुर। तो इसी के ताज इसी के साथ आज हमारा जो प्राचीन भारत का है बुक डिस्कशन वो कंप्लीट होता है। हमने दृष्टि क्विक बुक का जो पूरा एंशिएंट है वो आपके सामने रखा, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स रखे, कोशिश की कि आपको सारी चीज़ों को बहुत आसानी से समझाऊं। कुछ अपने भी जो इनिशिएटिव्स थे उसमें मैंने उसमें लिए आपको समझाने के लिए। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे होंगे। अब इसके लिए नई प्लेलिस्ट मैं स्टार्ट करूँगा मध्यकालीन भारत का, जो इसी क्विक बुक की समरी होगी, जिसमें हम लोग मध्यकालीन भारत के जो लेक्चर हैं उनको डिस्कस करेंगे। मध्यकालीन भारत में हम लोग शुरू करेंगे जो मध्यकालीन भारतीय इतिहास के स्रोत हैं, सबसे पहले वहाँ से। तो ये लेक्चर का क्रम बना रहेगा। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, और हाँ, अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ कमेंट किया करिए। इससे हमें पता चलता है कि आपका जो कनेक्शन है वो हमारे चैनल के साथ बना हुआ है, आपको अच्छा लग रहा है। अपनी जो बातें हैं वो हमसे शेयर करिए, हमें अच्छा लगेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में मध्यकालीन भारत के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।